टूडे वी टोकिंग अबाउट फ्लेक्जर कमपार्टमेंट की मसल तो टोटल एट मसल होती है फाइब सुपरफिशल एंड थ्री डीप मसल यह अपने पहले वीडियो में बात कर ली थी ओके और प्रोनेटर टेरिस इसका ओरीजन इंसर्शन नर्वस अप्लाई एंड इसका यह अपने पहले वीडियो में बात कर ली थी ओके अब यह शेकेंड मसल फ्लेक्जर कारफी रेड लेरिस ओके इसका ओरीजन इसका ओरीजिन कहां शियो जाएगा मीडियल एपकॉंडाइल ओप्यूमरस ओके मीडियल epicondyle of humerus देखो जो flexor compartment की superficial muscle होती है ना, उनका common origin होता है medial epicondyle of humerus सब भी muscle का common origin होता है वहाँ से, ओके तो यह origin, अब insertion इसका insertion का हो जाएगा base of second and third metacarpal bone base of second and third metacarpal bone तो देखो, यह होती है अपनी carpal bone यह होती है metacarpal और यह होती है phalanges तो जो यह metacarpal bone होती है इनके तीन पार्ट होती है base, sapte and or head base, sapte and or head तो जो यह second and third metacarpal bone होती है ना, इनके base यहाँ पे यहाँ पे है ना, यहाँ पे attach होती है flexor, carpi, radularis muscle ओके? अब इसकी nervous अपलाई इसकी nervous अपलाई क्या हो जाएगी? वो ही median nerve है median nerve है यह भी common होती है nervous अपलाई action flexor compartment की muscle है इसलिए flexion करेगा फोर arm को तो flex and abduct hand एरते वरिष्ट joint यह होगी अपनी flexor carpi radularis थर्ड मसल है palmeris longus palmeris longus PL इसका origin origin वो ही median epicondyle of humorous इसका origin हो गया median epicondyle of humorous insertion तो इसका इंससन हो जाएगा flexor retinaculum flexor retinaculum end palmer aponeurosis देखो यह होता है अपना flexor retinaculum और पीछे की और होता है extensor retinaculum तो जो यह flexor retinaculum होता है यहाँ पे इसका insertion होता है यहाँ पे ऐसे ऐसे एसे इसका insertion हो जाएगा तो इसका insertion कहाँ हो जाएगा flexor retinaculum इसकी nervous apply median nerve action flexor नहीं करेगा पोर आरम को flexor वरिष्ट जोइंट ओके यह हो गई अपनी palmaris longus third muscle flexor digitorium superficial f ds flexor digitorium superficial origin इसका origin कहाँ चे हो जाएगा अब यह important muscle है इसका origin humorous bone चे भी होता है inner bone चे भी होता है और radius bone चे भी होता है तो first origin इसका humoral head यह तो वह ही है medial epicondyle of humorous humorous okay medial epicondyle of humorous inner head inner में कहाँ चे origin होगा इसका corinoid process इसमें भी medial side में उके अनना में corinoid process है third है radial radial head तो जो radius की sapht होती है ना sapht का जो anterior border होता है उसके इंटीर ओब्लिक line यहां से इसका origin होता है radius की sapht के जो anterior border होता है उसके anterior oblique line से इसका origin होता है अब इसका insertion इसका insertion कहां पे हो जाएगा अब देखो इसका insertion में बता देता हूँ सबसे पहले यह जब hand में इंटर करेगा ना इसका tendon तो इसका tendon च्यार पार्ट में डिवाइड हो जाएगा फैस्ट शेकेंड च्यार डिजित है ना इसलिए च्यार टेंडन थैर्ड एंड फोर च्यार टेंडन में डिवाइड हो गया अब पर्टेग टेंडन है ना दो स्लिप में डिवाइड हो जाएगा क्योंकि इसका insertion होगा middle फैलेंस फैलेंस होती है ना प्रोक्जिमल, मिडल और डिश्टल तो जो ये मिडल होती है ना यहाँ पर इसका insertion होगा इसलिए पर्टेग टेंडन दो स्लिप में डिवाइड हो जाएगा ऐसे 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 तो तो टोटल किती हो गए 8 स्लिप हो गए है ना तो इसका insertion चे 8 टेंडन और 8 स्लिप ओके तो देखना 4 टेंडन दिवाइड हो जाएगे यह तो श्लिप में इच टेंडन इच टेंडन तो स्लिप में डिवाइड हो जाएगा आएंगे और फिर मिडल फेलेंजस ओप शेकेंड टू फिप्ट डिजिट ओके चाट एंडन फिर दो स्लिप में और ये मिडल फेलेंजस पर इसका इंसेशन हो जाएगा शेकेंड थर्ड फोर और फिप्ट चाट डिजिट होती है नहीं सेकेंड थर्ड फोर और फिप्ट इन पे इसका इंसेशन हो जाएगा ओके ये हो गई फिलेग्जर डिजिटोरियम सूपरपीशल फिप्ट मसला अपनी फिलेग्जर कारपी अलनेरिश एप शी यूँ इसका ओरिजिटन कहांची हो जाएगा अब इसमें अनर आ रहा है न तो कहीं ने कहीं इसका ओरिजिटन अनना बहुंचे भी होगा तो वो ही है फियूमरल हेड फियूमरल हेड तो वो ही हो जाएगा मीडियल एपिकॉंडाइल ओ पियूमरस मीडेल, एपिकॉंडायल, ओफ्यूम्रस अब इसका अन्नर हेट देखना ओले क्रोनन प्रोशेस है ना अन्ना की अपरेंड पर दो प्रोशेस होता है ना ओले क्रोनन एंड कोरिनोड प्रोशेस तो इसका इंसेशन ओले क्रोनन प्रोशेस Ole Cronan process ओके तो ये हो गया इसका origin origin होने के बाद पर आप insertion इसका insertion कहा हो जाएगा अब इसका insertion देखो PC Porum bone पर होगा PC Porum bone ये कारपल bone होती है ने PC Porum यहां पर इसका insertion और यहां शे extension निकलेगा ex-ten sion इस tendon का extension निकलेगा पिशिपोरम बोन छे जो कहां पर जाएगा hemate पर जाएगा hemate बोन पर and fifth metacarpal bone metacarpal bone okay इसके मतलब base पर है न तो इसका insertion देखो यह होती है कार्पल बोन अपनी यहां पर तो कार्पल बोन की जो यह पिशिपोरम bone है न है न पिशिपोरम bone यहां पर attach होगी यहां पर होने के बाद इसका दो extension निकलेगा जो एक तो जाएगा hook of hemate hook of hemate bone पर और एक जाएगा fifth metacarpal bone इसकी nervous अपलाई हो जाएगी अनन नर्व है क्योंकि flexor carpi aneris bone है flexor carpi aneris muscle है इसलिए इसकी nervous अपलाई अनन नर्व है और इसका action देखना इसका action क्या हो जाएगा flex करेगी वोई flexion ही करेगी है न तो flex and adduct the hand at the worst joint ओके यह हो गई अपनी flexor carpi aneris तो यह five superficial muscle हो गई next वीडियो में बात करेंगी अपन deep muscle की जो कितनी होती है संक्या में होती है तीन अम्ड़ियो आगेवी है अपना